गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं क्रेडिट के बारे में, I mean O coin credit के बारे में, O E S, withdrawal payout, O verify and इसके अलावा और भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस हैं जो कि स्पेशली FOUNDING MEMBERS के लिए हैं। आज इस पूरी वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, तो शुरू से लेकर लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने Credit O-KOIN के बारे में। ये क्या है? ये मैंने पहले भी अपने वीडियो के अंदर बताया था कि कुछ लोगों के यहाँ पर जो ओ कॉइन्स हैं, यानी कि जो उनका पे आउट बना हुआ है, जो उनकी इनकम बनी हुई है, वो उनके क्रेडिट ऑप्शन के अंदर पहुँच गई है। तो काफ़ी लोगों ने जो है मुझे स्क्रीन शेयर को शेयर किया है, स्क्रीनशॉट को शेयर किया है और वहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि हमारा जो पे आउट है वो क्रेडिट वाले ऑप्शन में पहुँच गया है। तो अगर ये क्रेडिट वाले ऑप्शन में पहुंच गया है, पहली चीज़ तो ये है कि हमें ये जानना ज़रूरी है कि क्रेडिट के ऑप्शन में पे आउट तभी दिखाई देगा जब वो हमारे पास आ जाएगा। अगर यह आपके क्रेडिट वाले ऑप्शन में ओ कॉइन्स अगर आपको दिखाई दे रहे हैं तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस समय OES के अंदर काफ़ी ज़्यादा वर्क चल रहा है, बैकएंड के पीछे काम चल रहा है, तो कुछ चीज़ें जो है डिस्टर्ब हो जाती हैं। यह एक टेक्निकल फॉल्ट भी एक, एक जो है ये टेक्निकल फॉल्ट ही है, यहाँ पे कोई ज़बरदस्ती या कोई भी जानबूझकर ऐसा नहीं किया गया है। यह एक टेक्निकल फॉल्ट ही है और ये समय रहते जो है विड्रॉल आने से पहले ही अपने आप सही हो जाएगा, क्योंकि कंपनी को भी इसके बारे में जानकारी है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो है परेशान होने वाली बात ये हो जाती है सभी FOUNDING MEMBERS के मन में कि जब तक ये क्रेडिट ऑप्शन से निकल करके पे आउट वाले ऑप्शन में ओ कॉइन्स नहीं आएंगे तब तक हम इसका विड्रॉल भी नहीं लगा पाएंगे। तो क्रेडिट वाले ऑप्शन से निकलना भी ज़रूरी है। तो इसको लेकर के सभी लोग परेशान हैं, लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि यह एक टेक्निकल फॉल्ट है और विड्रॉल आने से पहले ये मुझे पूरा यकीन है कि ये हमारा इकोसिस्टम के अंदर जितने भी ये गड़बड़ी हो जाती हैं समय समय पे, ये सारी की सारी प्रॉब्लम अपने आप ही सही हो जाएंगी, तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। अब बात करते हैं यहाँ पर OES के बारे में। OES के अंदर अभी हम सब लोग बहुत सारे बदलाव यहाँ पर देखने वाले हैं। जी हाँ, बहुत सारे बदलाव यहाँ पर देखने वाले हैं, क्योंकि लगातार यहाँ पर अपने OES को लेकर के लगातार यहाँ पे काम चल रहा है, कुछ यहाँ पे बदलाव हो रहे हैं और हमारा जो इकोसिस्टम है वो कभी-कभी यहाँ पर स्लो भी हो जाता है। अभी आपने देखा था कि हमारा जो O-Connect है, उस O-Connect के अंदर भी बहुत सारे चीज़ें यहाँ पर बदली जा रही हैं, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर चेंज की जा रही हैं, बहुत सारी चीज़ों को ऑप्शंस को वहाँ पे इंटीग्रेट किया जा रहा है। एंड इसके अलावा जो आपको एक चीज़ और भी पता है कि O-Tracker हमारा OES application में दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसका ला-, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि हमारा जो O-Tracker है वो आने वाला हो और वो किस तरीके से आएगा, फ्री ट्रायल के रूप में आएगा या फिर हम डायरेक्ट उसको सब्सक्रिप्शन के माध्यम से परचेज़ कर पाएंगे, किस तरीके से आएगा। तो इन सारी चीज़ों के पीछे OES में लगातार काम चल रहा है, स्ट्रॉन्ग बनाया जा रहा है, क्योंकि हम सब लोग अब बिजनेस करने वाले हैं। बिजनेस के लिए इकोसिस्टम को पूरी तरीके से तैयार किया जा रहा है, इसलिए हमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। ये बहुत अच्छी बात है कि कभी-कभी हमारा इकोसिस्टम ओपन नहीं होता है या O-Connect ओपन नहीं होता है, O-Connect में हमारा कोई ऑप्शन काम नहीं करता है या इकोसिस्टम में कोई ऑप्शन काम नहीं करता है, तो इसमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। बस आपको अब तो बहुत कुछ समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि आप काफ़ी लंबे समय से अपडेट ले रहे हैं, काफ़ी लंबे समय से बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बन रही हैं, बिगड़ रही हैं, तो इन सारी चीज़ों को अब ज़्यादा समझना ज़रूरी नहीं है। अब तो कुछ एक इशारा ही काफ़ी होता है हर एक चीज़ को समझने के लिए। अब बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है O-Verify, उसके बारे में। हम सब लोगों को पता है कि हमारा जो वेरिफिकेशन है वो बहुत ही जल्द हम सब लोगों का वेरिफिकेशन यहाँ पर होने वाला है और इसलिए कंपनी ने अपना ही खुद का जो प्रोडक्ट है O-Verify इसको डेवलप किया है और ये डेवलप हो चुका है। अब हम सब लोगों को यहाँ पर रेडी होना है अपने वेरिफिकेशन के लिए। यहाँ पे कभी भी हमारा जो है वेरिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, किस तरीके से वेरिफिकेशन करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें वहाँ पे लगाने हैं, ज़रूरी है, वो सारी की सारी चीज़ें, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हम लोगों के पास कभी भी यहाँ पर आ सकती है। यहाँ पे आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि मुझे अपना जो यहाँ पे आइडेंटिटी जो पूरी तरीके से कंफर्म करनी है वो मुझे किस तरीके से करनी है। अगर हम अपने, अपने इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर अपनी वेरिफिकेशन को करने के लिए जो डॉक्यूमेंट जो यूज़ किए जाते हैं वो है Aadhaar card, PAN card, driving licence and passport and इसके अलावा हमारा जो एक वोटर आईडी होता है। ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट हमारे वेरिफिकेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसमें आधार कार्ड सबसे मस्ट रहता है, आधार कार्ड सबसे ऊपर रहता है। और अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट हो ना हो, लेकिन अगर आपके पास एक डॉक्यूमेंट हो वो है आपका पासपोर्ट, तो और भी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि पासपोर्ट एक ऐसी चीज़ होती है जो कि सारे के सारे डॉक्यूमेंट कंफर्म करने के बाद ही बनता है। तो पासपोर्ट अगर आपके पास है वेल एंड गुड, अदरवाइज आपके पास अगर आधार कार्ड है, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है वेल एंड गुड। इसके अलावा हमारा जो पैन कार्ड है या वोटर आईडी है, इसको देखना ये पड़ेगा कि ये अलाउ किए जाता है या नहीं किया जाता है। लेकिन कुल मिलाकर के वहाँ पे हम सब लोगों को ऑप्शंस तो ज़रूर मिलने वाले हैं कि हम अपने वेरिफिकेशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, क्योंकि हर कंट्री का अपना अपना जो डॉक्यूमेंट है वो अलग-अलग होता है और अपनी कंपनी सिर्फ और सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि दो सौ देशों में जो है काम कर रही है। तो 200 देशों को एक साथ तो वेरिफिकेशन करना, वहाँ के सारे डॉक्यूमेंट्स को अपने आ, सिस्टम के माध्यम से अपलोड कराना, फिर उनको वेरीफाई करना, ये बहुत ही बड़ी चीज़ हो जाती है। तो यहाँ पे कंपनी जो है अपने बैकएंड पे पूरी तरीके से काम कर रही है कि किस डॉक्यूमेंट को जो है किस तरीके से यहाँ पर चेक किया जाएगा। तो हम सब लोगों को अभी से ही अपने आप को प्रिपेयर कर लेना चाहिए, क्योंकि 2024 के अंदर ये सारे के सारे काम ज़रूर होने ही होने हैं। इसके अलावा OES जो आपका स्लो हो जाता है कभी-कभी, तो आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। यहाँ पे OES के अंदर लगातार काम चल रहा है और अगर OES के साथ-साथ अगर कोई भी दूसरा प्रोडक्ट है जो आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है या आपका प्रोडक्ट ओपन नहीं हो रहा है, तो आपको ज़्यादा उसमें टेंशन नहीं लेनी है। अब एक बहुत ही ज़रूरी बात मैं करना चाहता हूँ, जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो है मैं करना चाहता हूँ। वो ज़रूरी बात यह है क्योंकि हमारे इस, इस ऑन पैसिव फैमिली के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो एक दूसरे की आईडी को लेकर के अभी भी आज भी बैठे हुए हैं। फॉर एग्जांपल, मेरे पास दो लोगों की आईडी है और मैं किसी को देना नहीं चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल, वैसे तो मेरे पास कोई आईडी नहीं है। ऐसे हमारे बहुत सारे लोग हैं इस ऑन पैसिव फैमिली के अंदर कि किसी के पास जो है दो दो तीन तीन आईडी दूसरे की रखी हुई हैं और उन लोगों को अभी तक उनका O-Mail आईडी और पासवर्ड या उनका बैक ऑफिस का जो ईमेल आईडी है वो पासवर्ड उनको प्रोवाइड नहीं कराया गया है। तो कुल मिलाकर के अगर ऐसे लोगों में अगर आपकी गिनती आती है तो जिसकी आईडी आपके पास है तो उसको आप अपनी आईडी, उसकी जो आईडी है उसको आप सौंप दीजिए, क्योंकि ये आपकी भलाई के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। क्योंकि यहाँ पर कोई भी आईडी किसी की नहीं रख सकता, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि गलत हरकतें भी जो है एक दूसरे के साथ कर रहे हैं, और जो गलत हरकतें कर रहे हैं आपको और हम सबको पता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसों से ही रिलेटेड हैं। जी हाँ, पैसों से ही रिलेटेड हैं। तो इसलिए यहाँ पर अगर आपके पास किसी दूसरे की आईडी आपने बनाई थी शुरुआत में और आपने उसको नहीं भी दी है, वो हो सकता है कि उनके पास डिवाइस ना हो, हो सकता है कि वो पढ़े लिखे ना हो, हो सकता है कि उनको कोई जानकारी ना हो, इसलिए उनकी आईडी आपके पास रखी हुई है। हो सकता है कि आप उनसे कुछ ज़्यादा जो है कुछ चार्ज करने की कोशिश कर रहे हो या आपके मन में आ रहा हो। तो इस टाइप के विचार अगर आपके मन में आ रहे हैं तो छोड़ दीजिए, क्योंकि इन सारी चीज़ों से कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि यह एक प्योर बिजनेस है और जिसका आइडेंटिफिकेशन होगा तो उस समय उस आईडी का क्या वैल्यू रह जाएगा। अगर आपके पास किसी की आईडी है भी तो जब वेरिफिकेशन होगा तो आपके पास तो उसके डॉक्यूमेंट ही नहीं होंगे, आपके पास तो उसका नंबर भी नहीं होगा, उसमें तो फेस स्कैन भी हो सकता है हमारे वेरिफिकेशन में, हमारे उंगलियों के निशान भी जाएंगे।
तो इस तरीके से वो आईडी जो है आपके लिए भी बेकार है। लेकिन अगर उस व्यक्ति ने शिकायत कर दी तो हो सकता है कि आपकी जो आईडी है वो भी जो है उसके ऊपर भी आंच आ सकती है। तो कुल मिलाकर के कहने का अर्थ यही है कि जिसकी आईडी है आप उसकी हेल्प करें, ना कि उसकी आईडी को पूरी तरीके से अपने पास रख लें और उसके बहुत ज़्यादा जो कुछ भी उसका काम होने वाला है उसमें से कुछ जो है आप फ्रॉड करने की या फिर कुछ इलीगल हरकतें करने की कोशिश करें, ऐसा बिल्कुल भी ना करें। विड्रॉल जो हमारे हैं वो बहुत ही कमिंग सून में है और विड्रॉल्स को लेकर के कंपनी पूरी तैयारी यहाँ पे कर रही है। जिन लोगों ने अपने अपने विड्रॉल्स लगा रखे हैं उन लोगों के लिए मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलना चाहूँगा। और विड्रॉल्स आने से पहले हम सब लोगों को यहाँ पे जैसा कि कंपनी ने और एस मुफारे सर ने हम लोगों को पहले ही बताया था कि हम सब लोगों को एक एडिट का ऑप्शन मिलने वाला है। जी हाँ, विड्रॉल्स लगाने से पहले जब भी हम अपना विड्रॉल लगाएंगे तो यहाँ पर दो चीज़ें होंगी जो एडिट ऑप्शन में हम कर सकते हैं। पहली चीज़ तो अगर आपने अपना अमाउंट आपने जो भी फिल किया हो उसे आप चेंज भी कर सकते हैं। दूसरी बात, वहाँ पे आपका जो अमाउंट आपने किस तरीके से आपने विड्रॉल्स लगाया है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। Bank to crypto and crypto to bank, इस तरीके से आप कर पाएंगे वहाँ पे। लेकिन यहाँ पे जो एडिट ऑप्शन का जो एक बार यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा तो देखना ये होगा कि ये हमेशा रहेगा या सिर्फ और सिर्फ एक ही बार जो है हम सब लोगों को दिया गया है। तो विड्रॉल आने से पहले एडिट का ऑप्शन आने वाला है जिसमें हमें विड्रॉल्स ऑप्शन चेंज करने का मौका मिलेगा। तो अपना जो अमाउंट है वो आप सही तरीके से ज़रूर फिल करें। सो आई होप ये थी हमारी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस। और आज बुधवार है और आज देखते हैं कि रात में 360 के वेबिनार में एस मुफारे सर आते हैं या नहीं आते हैं। Don't miss today's 360 webinar. Thank you so much, have a nice day. We are soon to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।